आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मटर की बहुत ही लाजवाब, एकदम फूली फूली मज़ेदार पूरियों की रेसिपी। तो सर्दियाँ शुरू हो चुकी है और ऐसे मौसम में मटर काफ़ी अच्छी आती है, बहुत ही बढ़िया मीठी मटर मार्केट में आ रही है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कर कर देखिए। दिन की चाय के साथ, टिफ़िन में, सफ़र में, ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर के लिए बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है। और इसी के साथ हम यहाँ पर बनाएँगे झटपट बनने वाला बूंदी का रायता। तो मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चले फ्रेंड्स, इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए, इन्हें बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप मटर ली है, बिल्कुल फ्रेश मटर है। मटर में से दाने निकाल लीजिए और इसे अच्छे से एक बार साफ़ कर लीजिए। चलिए, अब इस मटर को हमें यहाँ पर पीसना होगा, तो इसके लिए हम यहाँ पर ले लेते हैं एक मिक्सी का जार। और अब हम इसमें डाल देते हैं ये मटर के दाने। इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो हरी मिर्च। अब मैंने यहाँ पर एक इंच अदरक लिया है, जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पर कद्दूकस कर कर इसे लेंगे ना तो पीसने में आसानी रहेगी, कोई भी बड़े पीस इसमें नहीं रहेंगे। इसके साथ आठ से दस मैं यहाँ पर डाल रही हूँ लहसुन की कलियाँ। तो अगर आप लहसुन खाते हैं तो ज़रूर से डालिए, और अगर नहीं खाते हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। चलिए, इसी के साथ हम यहाँ पर डाल देते हैं कटा हुआ धनिया। तो धनिया पत्ती इस समय डालने से इसका कलर बहुत ही बढ़िया से आता है, साथ ही धनिया की जो खुशबू है ना पूड़ियों में बढ़िया से आएगी। चलिए, अब इन सभी चीज़ों को हम यहाँ पर बढ़िया से पीस लेते हैं। लेकिन पीसने के लिए अभी हमें यहाँ पर पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। बिना पानी डाले मैंने इसे पीसा है। देखिए कितना बढ़िया सा कलर इसका आया है। तो बस पीसते समय इस बात का ध्यान रखिए कि कोई भी इसमें बड़े पीस ना हो, बिल्कुल फाइन पेस्ट हमें इसका चाहिए। तो एक बार आप इसे इस तरह से चेक भी कर लीजिए। अगर आपको यहाँ पर थोड़े दाने दिखते हैं तो आप इसे एक बार फिर से चला लीजिए, क्योंकि जितना फाइन होगा ना पूड़ियाँ हमारी उतनी ही बढ़िया बनेगी। चलिए, अब मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल लिया है और बाउल में ये सारा पेस्ट निकाल देते हैं। तो जब नई नई मटर मार्केट में आती है ना तो उसकी सारी रेसिपी बहुत ही बढ़िया लगती है। चलिए, अब हम इसमें डाल देते हैं कुछ मसाले, जैसे एक चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ नमक। इसी के साथ हम यहाँ पर डाल देते हैं एक चम्मच चिली फ्लेक्स और एक चम्मच हम डाल देते हैं सफ़ेद तिल, इससे इसकी लुकिंग बहुत ही बढ़िया से आती है। और आधे चम्मच हम यहाँ पर डाल देते हैं अजवाइन। और इसी के साथ अब हम यहाँ पर डालेंगे बारीक कट की हुई धनिया पत्ती। अब इन सभी चीज़ों को एक बार बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने यहाँ पर चिली फ्लेक्स का यूज़ किया है, अगर आप चाहो तो यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो। तो जैसा कि मैंने यहाँ पर हरी मिर्च भी डाली है और अदरक भी डाली है, तो इसी से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आ जाएगा। लेकिन अगर आप पसंद करते हो तो आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो। चलिए, अब हम यहाँ पर इसका डो लगाकर तैयार करेंगे। तो डो लगाने के लिए अभी मैंने यहाँ पर डाला है एक कप गेहूँ का आटा, लेकिन गेहूँ का आटा इसमें बिल्कुल आवश्यकता अनुसार यूज़ होगा। चलिए, अब हम इसमें डाल देते हैं दो चम्मच सूजी।
तो अगर इसमें थोड़ी सी सूजी हम डाल देंगे ना तो पूरियाँ लंबे समय तक करारी बनी रहेगी। चलिए अब हम यहाँ पर इसका डो लगाकर तैयार करते हैं। तो डो लगाने के लिए पानी वगैरह हमें यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं डालना है, बस अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। तो हो सकता है फ्रेंड्स आपको यहाँ पर गेहूँ का आटा और भी डालना पड़े। तो यहाँ पर देख देखिए सभी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। थोड़ा सा आटा मुझे कम लग रहा है तो मैं यहाँ पर आधा कप गेहूँ का आटा और डाल रही हूँ। यानी बिल्कुल आवश्यकता अनुसार गेहूँ का आटा लगेगा। बस इस बात का ध्यान रखें कि एक साथ बहुत ज़्यादा आप यहाँ पर आटा नहीं डालें, नहीं तो ये जो डो है ना एकदम से हार्ड हो जाएगा, फिर आपको यहाँ पर पानी की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर देखिए बिना पानी डाले मैंने इसका टाइट सा डो लगाकर तैयार कर लिया है। बस जिस तरह से पूड़ी वगैरह के लिए डो बनाते हैं ना, बस उसी तरह से हमें इसे रखना है। चलिए इसे कवर कर देते हैं और कवर कर कर साइड में रख देते हैं लगभग पाँच से सात मिनट के लिए, जब तक हम यहाँ पर एक फटाफट से रायता बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास घर पर एक कटोरी दही रखी हुई थी, वही मैंने इसमें डाल दी है। चलिए इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच नमक। आधा चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ काला नमक और आधी चम्मच हम डाल देते हैं काली मिर्च का पाउडर। आधी चम्मच डालेंगे भुना हुआ जीरे का पाउडर और एक चम्मच डाल देते हैं चीनी। तो बस अब इन सभी चीज़ों को एक बार बढ़िया से मिक्स कर लेंगे ताकि दही में जितने भी लम्स हो वो ख़त्म हो जाएँ और सारे मसाले दही में बढ़िया से मिक्स हो जाएँ। तो फ्रेंड्स बहुत ही झटपट से बनने वाला रायता है और ये जो रायता है बहुत ही फेमस है, सभी घरों में अधिकतर बनता ही है। तो देखिए यहाँ पर सभी चीज़ें बढ़िया से मिक्स हो चुकी हैं। तो थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा सा पानी हम यहाँ पर डाल देते हैं। बिल्कुल आपके ऊपर है, जितना पतला आप इसे रखना चाहो रख सकते हो। चलिए अब मैंने यहाँ पर ली है बूंदी, जिसे मुरमुर भी कहा जाता है। आप चाहें तो इस बूंदी को ऐसे ही डाल सकते हो, लेकिन मैं हमेशा इसे थोड़ा सा वॉश कर कर डालती हूँ। इससे क्या होता है ना, बूंदी यहाँ पर थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो जाती है और इसमें जितना भी एक्स्ट्रा मसाला है वो निकल जाता है। लेकिन अगर आप रायता थोड़ा तीखा पसंद करते हो तो आप इसे बिना वॉश करे ही डालिए, क्योंकि ये जो मसाला बूंदी होती है ना, इसमें लाल मिर्च पाउडर होता है। तो यहाँ पर देखिए बस सारी बूंदी को हम यहाँ पर इस तरह से धोकर इसमें डाल देंगे। तो आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर से बताना फ्रेंड्स कि आप किस तरह से बूंदी का रायता बनाते हो, बूंदी को वॉश करते हो या फिर आप यहाँ पर जो फीकी बूंदी आती है वो यूज़ करते हो। चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं बारीक कट की हुई धनिया पत्ती और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा फटाफट से बनने वाला बूंदी का रायता बिल्कुल तैयार है। चलिए डो को चेक कर लेते हैं। तो इसे भी एक बार हम फिर से मसल लेते हैं ताकि बढ़िया से डो चिकना हो जाए, जो हमारी पूड़ियाँ है ना एकदम फुली फुली बने। तो टिफ़िन के लिए भी बहुत ही अच्छी रेसिपी है। अगर आप टिफ़िन के लिए बना रहे हो ना तो रात को ही मटर वगैरह पीस कर रख दीजिए फ्रिज में और सुबह आप इसका फटाफट से डो लगाकर तैयार कर सकते हो। तो वैसे तो मार्केट में आजकल बारह महीने यानी पूरे साल मटर मिलती है, लेकिन जो सीज़न की मटर होती है ना बहुत ही टेस्टी होती है और सस्ती भी मिलती है थोड़ी। तो यहाँ पर देखिए अब हम इनकी लोई बनाकर तैयार करेंगे। तो इनकी जो लोई है हमें थोड़ी सी बड़ी बनाना है, क्योंकि हम यहाँ पर इनकी थोड़ी मोटी पूड़ी बनाएंगे, क्योंकि हम यहाँ पर मसाला पूरी बना रहे हैं ना।
तो अभी देखिए यहाँ पर इतने लोई मैंने बनाकर तैयार कर ली है। चलिए अब बारी है इन्हें बेलने की। तो बस चकला बेलन पे आप थोड़ा सा तेल लगा लीजिए ताकि नीचे चिपके नहीं। और अब हम इसे बेल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको एक बार याद दिला दूँ कि अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक अभी से कर दीजिए। तो यहाँ पर देखिए बस इसी तरह से हम यहाँ पर थोड़ी सी मोटी पूड़ी बनाकर तैयार करेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा भी इन्हें मोटा नहीं रखें। नॉर्मल जो हम गेहूं की पूड़ी बनाते हैं ना, उसे थोड़ी सी मोटी रखेंगे, क्योंकि मसाला पूड़ी है, इसमें बहुत सारे मसाले डलते हैं। तो अगर आप इसे पतला रखोगे ना तो ये अच्छे से फूल नहीं पाएगी। तो यहाँ पर देखिए अभी थोड़ी बहुत मैंने यहाँ पर पूरियाँ बनाकर तैयार कर ली है। चलिए अब बारी है इन्हें फ्राई करने की। तो फ्राई करने के लिए गैस चालू कर कर कढ़ाई में मैंने तेल को भी गर्म करने रख दिया है। तेल हमें यहाँ पर अच्छे से गर्म चाहिए, तभी हम यहाँ पर पूड़ियों को फ्राई करेंगे। तो पूड़ियाँ कोई सी भी बनाएं, ठंडे तेल में आप फ्राई नहीं करें। तो बस तेल में इस तरह से एक एक पूरियाँ डालते जाएंगे और इन्हें बढ़िया से फ्राई होने देंगे। आप देख सकते हो ना कितनी बढ़िया से ये पूड़ी फूली है। तो अगर आपके मटर को आप बढ़िया से पीस लोगे ना तो आपकी जो पूड़ियाँ हैं बहुत ही बढ़िया से फूलेगी। तो यहाँ पर देखिए बस इसी तरह से एक एक पूड़ियाँ मैं डालती जाती हूँ और इन्हें बढ़िया से फ्राई करती जाती हूँ। तो है ना फ्रेंड्स, आज की रेसिपी बहुत ही आसान। तो फ्रेंड्स, आप मुझसे कहाँ से जुड़े हुए हो, यानी आप मेरी ये रेसिपी कौन सी सिटी से देख रहे हो, प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर से बताइए। आपके जो बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट आते हैं ना, बहुत ही मोटिवेट करते हैं मुझे। और आगे भी आप इसी तरह से मटर की और भी नई नई तरह की रेसिपी देखना चाहते हो तो वो भी मुझे कमेंट कर कर ज़रूर से बताइए। तो जो बाकी बची हुई पूरियाँ हैं ना, वो भी हम यहाँ पर इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म मटर की खस्ता पूरी बनकर बिल्कुल तैयार है। आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट कर कर ज़रूर से बताइए। और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।